नमस्कार, sunbik classes के दो मिनट सीरीज में आज देखते हैं बौद्ध संगति के बारे में। प्रथम बौद्ध संगति चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुआ था। स्थान राजगृह, अध्यक्ष थे महाकश्यप और उस समय राजा थे अजातशत्रु। इस बौद्ध संगति में बुद्ध की शिक्षाओं को सूत पिटक में, नियमों को विनय पिटक में संरक्षित किया गया। बुद्ध के शिष्य आनंद ने सूत पिटक का और उपाली ने विनय पिटक का संकलन किया था। दूसरे बौद्ध संगति सौ वर्ष बाद तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में, स्थान वैशाली और उसके अध्यक्ष थे सवाकामी और उस समय राजा थे कालाशोक। इस बौद्ध संगति में बौद्ध धर्म दो भागों में विभक्त हो गया, दो भागों में टूट गया, स्थाविर और महासंघिक नामक दो गुट बन गए। तीसरे बौद्ध संगति सवा सौ वर्ष बाद दो सौ पचपन ईसा पूर्व में हुआ, स्थान पाटलिपुत्रा और उस समय अध्यक्ष थे मोगलीपुत्र तिस्स, राजा थे अशोक। इस बौद्ध संगति में अधिम पिटक का संकलन किया गया। अब बौद्ध की शिक्षाओं को तीन ग्रंथों में संकलित किया गया, जिन्हें त्रिपिटक भी कहा जाता था, सूत पिटक, विनय पिटक और अधिम पिटक। चतुर्थ बौद्ध संगति एक सौ दो ईस्वी में हुआ, कुंडलवन कश्मीर में। उसके अध्यक्ष थे वसुमित्र और उस समय उपाध्यक्ष भी एक थे अश्वघोष, राजा थे कनिष्क। इस बौद्ध संगति में विभाषशास्त्र नामक टीका का संकलन किया गया तथा बौद्ध धर्म दो संप्रदाय हीनयान और महायान में विभाजित हो गया। यानी बौद्ध धर्म को दो बार विभाजन हुआ, एक बार द्वितीय बौद्ध संगति में और एक बार चतुर्थ बौद्ध संगति में। धन्यवाद।